नमस्कार जनता समचार में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ कंचन आई चलते हैं खबर क्योड पूर्बू मुख्यमंत्री उमभारती ने एक बार फिर शराब बंदी को लेकर ट्वीट किया है उन्होंने कहा है कि सरकार की नई संसोधित सराब नीती जनवरी शे घोस अप्रेल से लागू हो जाएगी वे उस नीती की प्रतीक्षा में है इसी के साथ उन्होंने कहा है कि 17 जनवरी के बाद आर या पार की लड़ाई हो सकती है आगे उन्होंने कहा कि अभी तक कि भ्रमड से यह बात साफ हो गई है कि पूरे प्रदेश की जनता को शराब के खिल की प्रतीक्षा मैं आशानवीत भी हूं आशंकित भी हूं और जैसा कि पहले से ही तै है कि 17 जनवरी के बाद आर या पार की लड़ाई भी हो सकती है बता दे कि कुछ दिन पहले भी उमा भारती ने शराब बंदी को लेकर सरकार पर निशाना साधा था उन्होंने गोशना कर कर दी है कि जनवरी में शराब नीती आने के बाद इसे लेकर वो अपना रुख साफ करेंगी पई भुपाल के गांधी नगर पुलिस ने जीप के बोनट पर खड़े होकर स्टंट करने वाले गुंडे जुवेर मोलाना सन्नी मलिक और ड्राइवर उमर को गिरफतार किया है पुलिस ने वह जीप भी जब्त कर ली है जिस पर स्टंट किया गया था गांधी नगर थाना प्रभारी अरुन शर्वा ने बताया कि सोमवार मंगलवार दर्मियानी रात पता चला की तीनों बदमाश नाकपुर भागने की फ्राक में है वह जीप से गांधी नगर इलाके क की तरफ आ रहे हैं पुलिस ने घिरावद्ली करा आरोपियों को गिरफतार कर लिया ये थी आज की खबर और खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्स्राइब करें और बैल आइकन की बटन को दबाना ना भूले आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज जनता समचार अन्य खबरों के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें